प्रदेश में बोर्ड परीक्षाओं के पोस्टपोन किए जाने पर सोशल मीडिया में हो रही बयानबाजी पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सोशल मीडिया पर टिप्पणियाँ करने वालों को लताड़ लगाते हुए कहा कि सोशल मीडिया तय नहीं करेगा कि सरकार को क्या करना चाहिए, क्योंकि सरकार के लिए हर बच्चा महत्वपूर्ण है और कोविड के बढ़ते मामलों के चलते ये फैसला लिया है। उन्होंने कहा कि ये निर्णय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ हुई चर्चा के दौरान सभी प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों ने सहमति के बाद लिया है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री शांता कुमार के राजनीतिक रैलियाँ बंद होने के बयान पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सहमति जताई और कहा कि शांता कुमार ने बयानों पर पूर्णतः सहमत हैं और केवल कोविड समीक्षा बैठकों का ही प्रदेश में आयोजन कर रहे हैं।
अच्छी बात कही है, मैं भी उनकी बात से सहमत हूँ। हम राजनीतिक कार्यक्रम नहीं कर रहे हैं, हम ये बैठक कर रहे हैं, उसी सारी चीज के लिए कर रहे हैं।
सर, सरकार
हमीरपुर में देर शाम को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बचत भवन में कोविड 19 समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की। इस अवसर पर बचत भवन में पहुँचने पर गार्ड ऑफ ऑनर पुलिस जवानों के द्वारा दिया गया। वहीं इस मौके पर पंचायती राज मंत्री वीरेंद्र कंवर, विधायक नरेंद्र ठाकुर, विधायक कमलेश कुमारी के अलावा जिला हमीरपुर के सभी प्रशासनिक अधिकारी मौजूद रहे। बैठक के दौरान कोविड प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान रखा गया और सभी के लिए सोशल डिस्टेंसिंग के तहत ही बैठक का आयोजन किया गया। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश में आए दिनों कोविड का प्रकोप बढ़ता जा रहा है, जिसके मद्देनजर पूरे प्रदेश के जिलों में जाकर कोविड समीक्षा की जा रही है। उन्होंने कहा कि प्रदेश में सभी व्यवस्थाएँ कोविड से निपटने के लिए उपलब्ध हैं। वहीं उन्होंने कहा कि समीक्षा बैठक के दौरान बढ़ते कोविड के मामलों पर और कैसे बेहतर काम किया जाए, इस पर खाका तैयार किया है।
हमीरपुर प्रदेश का जिला है और हर जिले में कभी भी जाकर के विकास कार्यों को और उसके साथ साथ में आज के विशेष कार्यक्रम में हम इसलिए आए हैं कि यहाँ कोविड की सारी सिचुएशन को जहाँ प्रदेश भर में हम मॉनिटर कर रहे हैं, हमने ये तय किया कि सभी जिला मुख्यालय में जा कर के आज की तारीख में जो एकदम बहुत तेज़ी से संक्रमण फैल रहा है उसकी तैयारियों का भी जायज़ा ले लें और लोगों की पार्टिसिपेशन इस कठिन दौर में सहयोग के लिए एक दूसरे के लिए किस प्रकार से हो सकती है, उन सारी चीज़ों को लेकर के बात करें। और मुझे इससे पहले मंडी जाना हुआ, कांगड़ा जाना हो गया और उसके बाद सोलन, ऊना, आज हमीरपुर, कल बिलासपुर। क्योंकि कोविड के मामलों में पिछले दिनों से जो एकदम लगातार बहुत तेज़ी से बढ़ोतरी पूरे देश भर में हुई और इसमें हिमाचल प्रदेश में भी बड़े बड़ी संख्या में मामले बढ़े हैं।
जो वर्तमान स्थिति है हमारे पास अभी तक इस प्रकार की कोई चिंता की बात नहीं है। हमारी जो व्यवस्थाएँ जो उसके लिए उसको हैंडल करने के लिए हमारे पास उपलब्ध हैं, लेकिन फिर भी आने वाले समय में अगर मामलों में इसी तेज़ी के साथ अगर ये इंक्रीज होती रही, बढ़ोतरी होती रही, तो स्वाभाविक रूप से हमको इस पर जो है वो और तैयारी करने की ज़रूरत है। इसलिए ज़मीनी स्तर पर, जिला स्तर पर हम वो तैयारियां कर रहे हैं। जो हमारा टोटल नंबर हमारे पास जो एक्टिव केस का आया है उसकी सारी एक असेसमेंट करने के साथ साथ में हम बेड कैपेसिटी हमारे पास अवेलेबल एट प्रेजेंट कितनी है और आने वाले समय में अगर ये इंक्रीज इसी तरह से होता रहा तो बेड कैपेसिटी हमको आने वाले समय में किस प्रकार से बढ़ानी है, अपग्रेड करनी है और उसमें उसके साथ साथ में और भी सुविधाएँ, सुविधाओं की दृष्टि से हमको किस प्रकार से यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में जो है इस कोविड के सिलसिले में बात करने के लिए सब लोगों के साथ आगे बढ़ना है। तो ये तो प्रमुख मुद्दा ये है।
वहीं केंद्र द्वारा हिमाचल प्रदेश के ऑक्सीजन सिलेंडर वापस लिए जाने के मुद्दे पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश में किसी भी प्रकार की कमी नहीं है और सभी चीजों की समीक्षा के लिए पहुँचे हैं। उन्होंने कहा कि mask, PPE kit, ventilator, bed क्षमता है, ये सारी चीजें उपलब्ध हैं।
से भी हिमाचल प्रदेश में किसी भी चीज़ की शॉर्टेज नहीं है। इन सारी चीज़ों के लिए हम रिव्यू करने के लिए आए हैं। वर्तमान में जो हिमाचल प्रदेश में ऑक्सीजन की बात है, चाहे वो पीपी किट की बात है, चाहे मास्क की बात है, सैनिटाइजर की बात है, वेंटिलेटर्स की बात है और चाहे वो बेड कैपेसिटी की बात है, तमाम सारी चीज़ें हमारे पास जो है वो उपलब्ध हैं और जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा। और उसके साथ साथ में हम इस बात को इंश्योर कर रहे हैं कि जो वैक्सीन का हमारा अभियान चल रहा है इसको और ज़्यादा फोकस करके जो है इसको भी आगे बढ़ाएं। कोविड के चलते हमारा ये मामले को जो इंक्रीज आ रही है उसके कारण जो है किसी भी सूरत में हमारे पास जो है ये वैक्सीन अभियान जो है ये प्रभावित नहीं होना चाहिए। और ख़ास तौर से अब हम इस बात के लिए भी सुनिश्चित कर रहे हैं जो हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं और उसके बाद एनजीओज हैं, वो भी आगे बढ़ कर के काम करें। होम आइसोलेशन में जो लोग हैं उनके लिए बेटर मैनेजमेंट के लिए कैसे हो सके ताकि उनको अच्छी तरह से सुविधा वहीं पर उपलब्ध करा सकें। और उसके बाद जो हॉस्पिटल में जो ट्रीटमेंट के लिए हमारे पास पेशेंट हैं उनके लिए वहाँ पर बेहतर सुविधा हम कैसे कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों को लेकर के हम बात करने के लिए।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सोशल मीडिया पर की जा रही टिप्पणियों पर जवाब देते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर टिप्पणियाँ करने वालों को कोविड के बारे में पूर्ण ज्ञान हासिल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में भी स्कूलों में कोविड की स्थिति खराब हो गई थी। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर टिप्पणियाँ करने से ये जान लेना चाहिए कि इस बार का संक्रमण बहुत खतरनाक है और छोटी आयु के बच्चों को संक्रमण बहुत जकड़ रहा है।
सोशल मीडिया तय नहीं करेगा, बड़ी स्पष्ट बात है।
हमारे लिए हर आदमी का, हर बच्चे का जीवन महत्वपूर्ण है और पूरे प्रदेश, पूरे देश भर में अधिकांश राज्यों ने जो है एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन किए हैं। आपको ये जानकारी होनी चाहिए, जो सोशल मीडिया में जो लिखने वाले लोग हैं, थोड़ा इस बात का भी थोड़ा सा वो जानकारी रखें, बेहतर रहेगा कि ये संक्रमण अब की बार का जो वायरस है, इसके इसके जो जो इसके, इसका संक्रमण जो है स्टूडेंट्स और यूथ में बहुत ज़्यादा है, छोटी आयु में, जो कि पिछली बार नहीं था। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने सभी प्रदेश के मुख्यमंत्री के साथ बहुत विस्तार तीन घंटे तक वीडियो कॉन्फ्रेंस हुई है और सभी लोगों का, सभी प्रदेश के मुख्यमंत्रियों का इस बात के लिए आग्रह था कि हर जगह इस बात को, एक तो संक्रमण बहुत तेजी से फैल रहा है इस वायरस का अब की बार का, और दूसरा ये छोटे बच्चों में, आपको मालूम है डेढ़ डेढ़ सौ बच्चे एक एक स्कूल में जो है जो है वो संक्रमण में इसकी चपेट में आए हैं। इसलिए सोशल मीडिया तय नहीं करेगा ये सारी चीज़ें।